हेलो एवरीवन, आज के इस video me hum बात करने वाले हैं Current Affairs 2021 के प्रैक्टिस सेट 19 के बारे में। और उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने बाकी के सारे वीडियो को ज़रूर देखा होगा, नहीं भी देखा है तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको सारी वीडियो मिल जाएगी। और साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे 67वीं बीपीएससी के लिए एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं और आप लोगों के डिमांड के ऊपर बाइलिंगुअल लेकर के चल रहे हैं ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और एंड तक देखिएगा और बताइएगा कि 20 में से आप कितना स्कोर कर पाते हैं। जो लोग बिहार एसआई की प्रिपरेशन कर रहे हैं और अच्छे प्रैक्टिस सेट की तलाश कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि हमारे एप्लीकेशंस पे 15 ऑनलाइन टेस्ट प्रोवाइड कराया जा रहा है जो कि मात्र निन्यानवे रुपये में। और इसमें आपको फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस और साथ ही साथ Current Affairs की इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस है वो कवर किया गया। तो अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इस 15 ऑनलाइन टेस्ट को ज्वाइन कर लीजिए। इसमें आपको ऑनलाइन टेस्ट भी दिया गया और साथ ही साथ वीडियो सोल्यूशन भी दिया गया, तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो आप ज्वाइन करना चाहें तो एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर लीजिए, जो कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। उसको करने के बाद आप स्टोर सेक्शन में जाकर के इस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन से कह रहा है कि किस राज्य के लिए उज्ज्वल आवाहन परियोजना का शुभारंभ किया गया। किस राज्य के लिए उज्ज्वल आवाहन परियोजना का शुभारंभ किया गया। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि उज्ज्वल आवाहन परियोजना क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न का सही आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन बी असम, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि हथकरघा हस्तशिल्प में असम के शिवसागर जिले के भटिया पार्क के 100 से अधिक कारीगरों को सहायता और प्रशिक्षण दिया जाएगा इसके तहत, इस परियोजना के तहत, ठीक है। कभी-कभी ये भी पूछे जाने की चांसेस है कि ये जो आपका उज्ज्वल आवाहन परियोजना ये किसके तहत स्टार्ट किया गया, आज़ादी के अमृत महोत्सव समारोह के तहत चलाई जा रही है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो सही आंसर हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे, असम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सितंबर 2021 में कसाई नदी खबरों में रही है, किस देश में स्थित है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस कराए जाते हैं वो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है, हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और सारे क्वेश्चंस आप कलेक्शन कर सकते हैं। देखिए कसाई नदी का संबंध हाल ही में जो कि काफ़ी चर्चा में रहा और इसका संबंध हो जाता है कांगो गणराज्य, यानी हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सितंबर 2021 को ब्राइट स्टार अभ्यास किस देश में आयोजित किया गया? एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है ब्राइट स्टार अभ्यास। तो ध्यान देना है, ब्राइट स्टार अभ्यास एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है जिसका आयोजन किया गया मिस्र में। ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, मिस्र। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, किस देश में रक्तस्राव बुखार का कारक एक अत्यधिक संक्रामक बीमारी जिसका नाम रखा गया मारबर्ग के पहले मामले की पुष्टि की गई है? मारबर्ग, बताइए, पहले मामले की पुष्टि की गई है किस देश में? ये जो कि काफ़ी संक्रामक बीमारी का रूप लेकर के सामने आया हुआ है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा गिन्नी, ठीक है, पश्चिमी अफ्रीकी देश गिन्नी, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे।
अगला प्रश्न ये बनता है कि यह घोषणा करने वाला पहला देश कौन सा बन गया कि यह स्वचालित वाहनों के उपयोग को मोटर मार्गों पर धीमी गति से नियंत्रित करेगा। स्वचालित वाहनों के उपयोग को मोटर मार्गों पर धीमी गति से नियंत्रित करेगा। काफ़ी चर्चा में रहा था ये, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन यानी कि United Kingdom, option B. Question number six का राइट आंसर गेस कीजिए क्या होना चाहिए। किस देश में अरोका नामक दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री निलंबन पुल खोला गया? सस्पेंशन जो ब्रिज है ये खोला गया, अरोका नामक दुनिया का सबसे लंबा पैदल ब्रिज। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए यानी कि पुर्तगाल, राइट, पुर्तगाल यहाँ पे करेक्ट होगा, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अक्टूबर 2021 में संयुक्त अरब अमीरात में विश्व के सबसे बड़ी और सबसे ऊंची ऑब्जर्वेशन व्हील का उद्घाटन किया गया, जिसका नाम क्या है? ऑब्जर्वेशन व्हील का नाम क्या है ये आपको गेस करना है। तो बताइए क्या होगा सही आंसर। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बन जाता है ऑप्शन बी आइन, ठीक है, आइन इसका नाम रखा गया। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, जो कि संयुक्त अभी अरब अमीरात में स्थित है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि पाकिस्तान द्वारा सतह से सतह पर 290 किलोमीटर मारक क्षमता वाली किस नाभिकीय सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल का सफल पूर्वक परीक्षण किया गया? सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, बताइए। पाकिस्तान के द्वारा सतह से सतह पर मार करने वाली ये मिसाइल है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी गजनवी, ठीक है, गजनवी बिल्कुल सही आंसर होगा। और यहाँ पे दो पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। ऐसे ही पूछा सकता है कि गजनवी किस देश से संबंध रखता है, पाकिस्तान से, और ये किस प्रकार का मिसाइल है, तो सतह से सतह पर मार करने वाली, इसकी मारक क्षमता कितनी है, 290 किलोमीटर, ठीक है। इस सारे पॉइंट्स को याद रखना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का लक्ष्य वर्ष 2030 तक कितने गीगावाट की स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को प्राप्त करना है, कितने गीगावाट? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा, कितने गीगावाट? तो ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, 450 गीगावाट, ठीक है, 450 गीगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, पता नहीं ये किस तरह से टाइपिंग हो गया, यहाँ पे फिलहाल ये नहीं होगा, ठीक है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा हरित सोहरा वन, वनीकरण अभियान का शुभारंभ कहाँ पर किया गया? और इंग्लिश वाले में हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे इसको हटाते हैं, गर्ल की बात यहाँ पे नहीं की गई है तो इसको हम लोग साइड में रखते हैं, ठीक है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा हरित सोहरा वनीकरण अभियान का शुभारंभ कहाँ पर किया गया, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा, सही आंसर होगा ऑप्शन ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा बन जाता है मेघालय, ठीक है, मेघालय बिल्कुल सही होगा। मेघालय के चेरापूंजी के सोहरा में इसको स्टार्ट किया गया, सोहरा वनीकरण अभियान, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट वन क्या बनता है, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, किस मई को मनाया जाता है, बताइए।
प्रतिवर्ष किस मई को मनाते हैं? तो प्रतिवर्ष 21 मई को मनाया था राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2021 का विश्व खाद्य पुरस्कार किसने जीता है? विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर अगर आपने ऑप्शन सी को टिक किया तो बिल्कुल सही आंसर है शकुंतला थिलस्टेड। ठीक है, शकुंतला थिलस्टेड ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। और ध्यान रखिएगा अगर हम इनका बात करेंगे किस देश के नागरिक हैं तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे एक पिक्चर भी देख सकते हैं, वहाँ पे साफ साफ लिखा गया त्रिनिदाद और टोबैगो, और साथ ही साथ ये डेनमार्क की दोहरी नागरिक भी हैं। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाता है, लेकिन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पूछे जाने के चांसेस बहुत कम है, लेकिन बस आपको ये याद रखना है कि विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसने जीता है, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन है कि असम की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? असम की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो अगर आपने ऑप्शन डी को टिक किया तो बिल्कुल सही जवाब है अजंता नियोगी। ठीक है, अजंता नियोगी ऑप्शन डी। दुनिया के पहले मानव रहित वेजल का नाम क्या है जो कि अटलांटिक में नेविगेट करेगा? एक्चुअली ये कर रहा है, तो क्या होगा सही आंसर? मानव रहित वेसल का नाम क्या है? दुनिया के पहले मानव रहित वेसल का नाम क्या है जो कि अटलांटिक महासागर में नेविगेट कर रहा है? इसका नाम रखा गया मई फ्लावर। ठीक है, मई फ्लावर 400, ऑप्शन ए होगा सही आंसर। किस केंद्र शासित प्रदेश ने एक महीने का अभियान पानी माह शुरू किया था? पानी माह अभियान को स्टार्ट किया था, बताइए किस केंद्र शासित प्रदेश ने? तो हम यहाँ पे ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, लद्दाख ने स्टार्ट किया था पानी माह महोत्सव। भारतीय महिला शटलर पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कौन सा पदक जीता है? टोक्यो ओलंपिक 2020 में पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल को जीता है, ऑप्शन सी होगा सही answer, bronze medal. Next one, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने ओलंपिक यानी कि किस ओलंपिक में क्रिकेट के खेल को जोड़ने के लिए अपना अभियान शुरू किया? किस ओलंपिक में क्रिकेट को भी शामिल करने का जो कि अभियान स्टार्ट किया? तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन सी 2032। अब नीचे कमेंट्स करके बताइए कि 2024, 2028 और 2032 का जो ओलंपिक है वो कहाँ कहाँ आयोजन होने वाला है। देखते हैं कितने लोगों को याद है, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तीनों में से जो भी आपको याद हो आप कमेंट्स कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि नए लेखा महानियंत्रक का पदभार किसने ग्रहण किया? नए लेखा महानियंत्रक का पदभार किसने ग्रहण किया? तो right answer will be option D, Deepak Das. ठीक है, दीपक दास ऑप्शन डी। किस राज्य के पुलिस विभाग ने crime and criminal tracking network system के तहत भारत में प्रथम रैंक हासिल किया? किस राज्य ने, किस राज्य ने हासिल किया? तो ऑप्शन ए हरियाणा। ठीक है, हरियाणा को ठीक करेंगे। देखिए आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, BCC Indian sports women of the year पुरस्कार से 2021 किसे सम्मानित किया गया? तो बताइए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा?
Right answer will be option C, Koneru Humpy. अब ये कोनेरू हम्पी का संबंध किस खेल से है, तो ये भी आपको याद रखना है, इनका संबंध हो जाता है शतरंज से, ठीक है, शतरंज से। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने 20 एमसीक्यू कवर किया और उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि 20 में से आपने काफ़ी अच्छा स्कोरिंग किया हुआ। नीचे कमेंट्स करके अपना स्कोर भी बताइएगा, वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और साथ ही साथ मैंने जो आपको क्वेश्चंस पूछा था उसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, राइट। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और हाँ, अगर आप बिहार एसआई की प्रिपरेशन कर रहे हैं और प्रैक्टिस सेट की तलाश कर रहे हैं तो फ्रेंड्स ज़रूर आप उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया। एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और उसके बाद आप अपने स्टोर सेक्शन में जा कर के उस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।